ओके स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग कॉमन इंडियन स्नैक्स के बारे में स्टडी करेंगे। हमारे इंडिया में कौन कौन से common snakes हैं उनकी स्टडी करेंगे। तो सबसे पहला snake जो यहाँ पे लिखा हुआ है उसका नाम है कोबरा। तो मैं इसको पढ़ देता हूँ पूरा। The length of cobra is about two to two point five metre. The snake is long, black, dark brown in the colour. It is found in the various parts of the country. It make hood by the help of its neck ribs. तो कोबरा के बारे में लिखा गया है कि इसकी लेंथ यानी लंबाई जो होती है वो दो से ढाई मीटर होती है और इसकी जो बॉडी होती है लॉन्ग होती है, ब्लैक कलर का होता है या फिर डार्क ब्राउन कलर का होता है। और ये कहाँ पे पाया जाता है? ये जो है कंट्री के हमारे हमारे कंट्री में भी ये हर पार्ट में बहुत सारे एरियाज़ में पाया जाता है। और ये अपनी नेक की रिब जो होती है यानी इसकी जो गर्दन की जो पसलियाँ होती हैं उनकी हेल्प से ये क्या करता है, हुड बना लेता है यानी फन बना लेता है। इन सम कोबरा, आगे क्या लिखा हुआ है, in some cobra rounded spot जिसको कि mono ocellate O R R in some other two rounded spots are found. तो आप अक्सर आप देखते होगे चश्मे के जैसे शेप का स्ट्रक्चर बना होता है इसकी फन पे। तो उसी के बारे में लिखा गया है कि कुछ कोबरा में क्या होता है, सिंगल एक स्पॉट होता है और कुछ में जो है दो राउंडेड स्पॉट्स पाए जाते हैं। आगे लिखा है बच्चों, एकदम नीचे देखो, the ventral scales of tail is divided into two rows, यानी कि जिसकी जो साइड की जो स्केल्स होती हैं पूंछ में वो दो हिस्सों में, दो पंक्तियों में बटी होती हैं। यहाँ पे फिगर बना हुआ है कोबरा का, ऊपर फिगर में देखो तो यहाँ पे snake दिख रहा है और इस snake में तुम लोग को क्या दिखेगा, इस snake में दिखेगा इसके स्पेक्टिकल मार्क, ये जो यहाँ पे बने हुए हैं बीच में, यहाँ पे, यहाँ पे, और ये इसका फन है यानी हुड, हेड है, आइज़ है और नॉस्ट्रिल्स हैं, टेल्स, बॉडी की स्केल्स हैं और ट्रंक है, ठीक है ना। तो ये ओवरऑल क्या है, कोबरा है। और इसमें आगे क्या लिखा हुआ है बच्चों, आगे यहाँ पे लिखा हुआ है कि the cobra that is naja naja, क्योंकि कोबरा का ही जूलॉजिकल नेम होता है, is found in the Rajasthan, Sindh and Himachal Pradesh. तो ये इंडिया में जो है राजस्थान में, सिंध एरिया में और हिमाचल प्रदेश में के फॉरेस्ट में पाया जाता है, ठीक है। In this forest five to six metre long king cobra, जिसका नाम नाजा बुंगेरस है, तो ये सबसे लंबा वाला जो कोबरा होता है five to six metre long, ये पाया जाता है। Are also found. It consist many white coloured lines on its body. It is very angry in the nature and feed up on other small snakes. The venom of cobra is lethal. All cobras are oviparous in the nature. तो यहाँ पे बच्चों लिखा गया है कोबरा के बारे में कि इंडिया के कुछ पर्टिकुलर रीजन है, राजस्थान, सिंध, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे जो कोबरा पाए जाते हैं वो काफ़ी लंबे होते हैं, फाइव टू सिक्स मीटर लॉन्ग होते हैं। और ऐसे ही एक स्पीसीज उसका नाम है किंग कोबरा और उसको हम नाजा बुंगेरस कहते हैं, वो भी यहाँ पे पाया जाता है। और इसके पास क्या होता है कि इसके पास जो है बहुत सारी सफ़ेद रंग की धारियाँ होती हैं इसकी बॉडी पे और ये बहुत गुस्सैल नेचर का होता है। और ये किसको खाता है, ये छो-, अपने से छोटे स्नैक्स को, अपने से छोटे जो साइज़ के जो सांप होते हैं उनको ये फीड करता है। और इसका जो जहर होता है, जो पॉइजन होता है कोबरा का, वो लीथल यानी कि ह्यूमन की जान को ले सकता है, इंसान की मौत हो जाती है। और जितने भी कोबरा होते हैं सब अंडे देते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, <clears throat> अब मैं अगला आपको snake पढ़ाता हूँ। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, वाइपर। तो वाइपर क्या होता है, वाइपर भी एक सांप होता है स्टूडेंट्स। ये देखो फिगर में बना हुआ है, ये है क्या, वाइपर है। काफ़ी कुछ मोटा सा लग रहा है, चौड़ा मोटा सा लग रहा है, लेकिन लंबाई काफ़ी ज़्यादा नहीं है इसकी as compare to the cobra. तो हम लोग वाइपर के बारे में पढ़ेंगे। तो नीचे देखिए क्या लिखा है, the pit viper consist lateral loreal pit, loreal pit in its head are found in the hilly areas. Viper is one metre long, brown and consist many patches on its body. यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो वाइपर snake होता है वो लंबा तो होता है लेकिन काफ़ी ज़्यादा लंबाई नहीं है उसकी, एक मीटर लंबा होता है अबाउट, ब्राउन कलर का होता है और इसके पास लॉरियल पिट होती है। लॉरियल पिट का मतलब क्या हुआ, लॉरियल पिट का मतलब अगर आप इस फिगर में देखोगे, यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि एक लॉरियल पिट नाम का स्ट्रक्चर होता है। ये जो इसकी आँखें हैं, जो आइज़ हैं, आइज़ के पास थोड़ा नीचे, जैसे मान लो ये कोई snake है, ये इसकी आइज़ हैं दोनों। अगर ये दोनों आइज़ हैं तो इन आइज़ के नीचे यहाँ पे क्या होता है, गड्ढा होता है। आँख के पास नीचे क्या होता है, एक गड्ढा होता है, और वो गड्ढा जो है उसी को आप क्या बोलते हो, लॉरियल पिट बोलते हो। लॉरियल पिट कहाँ होता है, आइज़ के नीचे। तो बहुत सारे स्नैक्स होते हैं जिनमें आँखों के नीचे एक कैविटी लाइक एक थोड़ा सा गड्ढा जैसा स्ट्रक्चर होता है, उस, अ, पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को लॉरियल पिट कहा जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब आपको समझ में आ गया होगा लॉरियल पिट क्या होता है। तो यहाँ पे जो ये हमारा वाइपर snake है, इसके पास भी लॉरियल पिट पाया जाता है और ये हिली एरियाज़ में, इंडिया के पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है। इसकी लंबाई एक मीटर तकरीबन होती है और साथ ही साथ जो है ये ब्राउन कलर का होता है और इसकी बॉडी पे बहुत सारे पैचेस होते हैं, फिगर में दिख रहा है। आगे क्या लिखा, in India the viper snake has several species, इसकी बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती है। सच एज, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, सच एज फूरसा, ठीक है ना। तो ये एक स्पीसीज है, इसका वर्नाकुलर नेम है फूरसा, and are found in west regions of South India. The snake consist bird's claw shaped mark on its head. वहाँ बोला जा रहा है साउथ इंडिया में ये पर्टिकुलर snake की एक स्पीसीज पाई जाती है और इसके पास क्या होते हैं, जैसे बर्ड्स की जो क्लॉ शेप्ड जो है मार्क होते हैं, जैसे चिड़िया की, जैसे चिड़िया के जो पैर होते हैं उनकी उंगलियां होती हैं, फिंगर होते हैं, और फिंगर के जो नेल्स नाखून होते हैं उसी के शेप के इसकी बॉडी पे क्या पाए जाते हैं, इसकी शेप बॉडी पे, अ, स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, ठीक है ना, मार्क पाए जाते हैं, यानी कि, अ, स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, निशान पाए जाते हैं, ठीक है बच्चों। अगला फिर यहाँ पे इस वाले पैराग्राफ को देखो, ये वाला पैराग्राफ अनदर वाला, तो यहाँ पे क्या लिखा है, another species of viper is called Himalayan viper. तो यहाँ पे एक हिमालयन वाइपर का नाम लिखा हुआ है, क्या नाम लिखा हुआ है उसका, उसका नाम लिखा हुआ है एनसिस्ट्रोडॉन हिमालयंस या एनसिस्ट्रोडॉन हिमालयनस, ठीक है। तो ये, ये जो एनसिस्ट्रोडॉन हिमालयनस लिखा है ये क्या है, ये एक स्पीसीज हो गई किसकी, हमारे वाइपर की। और इसकी खासियत ये है कि ये जो है ब्राउन कलर का होता है, चौड़ा होता है, इसका हेड, हेड वाला पोर्शन चौड़ा होता है और ट्रायंगुलर शेप का होता है, हेड, हेड ट्रायंगुलर होता है। And another species viper is known as bamboo viper. Bamboo viper are found in the Himalaya. Himalaya में वाइपर की बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती है, कुछ स्पीसीज का यहाँ पे नाम लिखा हुआ है। लास्ट पॉइंट बच्चों यहाँ पे देखो, लास्ट पैराग्राफ जो इस फिगर के बारे में है, ए पिटलेस वाइपर, मतलब एक ऐसा भी वाइपर है जिसमें पिट नहीं पाई जाती, जैसे जो डायग्राम बना है ये वाला viper is also found in the UP and Punjab and this viper is called Russell viper. बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों ये वाला रसल वाइपर, ठीक है। तो रसल वाइपर क्या होता है, रसल वाइपर जो होता है वो पिटलेस होता है, नहीं उसके अंदर वो लॉरियल पिट नाम का स्ट्रक्चर नहीं पाया जाता उसकी आइस के नीचे। और ये वाला वाइपर कहाँ पाया जाता है, यूपी और पंजाब में, उसका नाम क्या है, रसल वाइपर, ठीक है। तो इसको आप क्या बोलते हो, रसल वाइपर बोलते हो, रसल वाइपर, ठीक है। तो ये जो बच्चों है ये वाला वाइपर, इसके बारे में क्या लिखा है, it is one two five, one point five to two metre in length and brown in colour. ये डेढ़ से दो मीटर लंबा होता है, भूरे रंग का होता है। It consist three rows of black spots. इसकी बॉडी में जो है काले काले धब्बों की तीन लाइंस पाई जाती हैं। ऑन इस डार्सल साइड, मतलब इसकी पीठ की तरफ, ऊपर की तरफ। It also consist large black spot, और इसके ऊपर बड़े बड़े काले रंग के धब्बे भी पाए जाते हैं इसके हेड में, on its head. And all vipers are viviparous in nature. और ये क्या करते हैं, ये वीवीपैरस होते हैं, यानी कि ये बच्चे देते हैं, अंडे नहीं देते, बल्कि क्या करते हैं, ये बच्चे देते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये भी आपका एक क्या हो गया, snake हो गया, जिसका क्या नाम था, वाइपर। तो पहला हमने क्या पढ़ा था, पहला हमने पढ़ा था कोबरा, दूसरा हमने पढ़ा अभी को वाइपर, तीसरा snake बच्चों यहाँ पे देखो लिखा हुआ है krait. krait के बारे में पढ़ते हैं बच्चों। krait भी एक बहुत फेमस snake है, इंडिया में पाया जाता है, krait इसको बोलते हैं, krait बोलते हैं। तो इसके बारे में अगर हम लोग पढ़ें कि ये क्या होता है, तो यहाँ पे देखो, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे, पढ़ने की कोशिश करोगे तो देखो क्या लिखा हुआ है, several species of krait Are also found in India, यानी इंडिया में krait की बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती है। It is one point two one to two metre, यानी एक से दो मीटर लंबा होता है। And it consist bright black O R और brown spot on its back side. इसके पीठ की तरफ क्या होते हैं, भूरे रंग के धब्बे होते हैं या फिर चमकीले काले रंग के धब्बे पाए जाते हैं बॉडी में, ठीक है। The fangs, fangs मतलब उसके जो दांत होते हैं, जो पॉइजनस टीथ होते हैं, जिसके बारे में हम लोग लास्ट लेक्चर में स्टडी कर चुके हैं, फैंग्स के बारे में हम लोग जानते हैं, उसी के बारे में बात की जा रही है कि krait का जो फैंग्स होता है वो छोटा होता है और the krait is four time more poisonous than cobra. अब यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात देखो लिखी हुई है कि कोबरा के कंपैरिजन में जो हमारा krait है वो चार गुना ज़्यादा पॉइजनस है, यानी ये सबसे ज़्यादा पॉइजनस snake है, ठीक है ना। कोबरा से भी ज़्यादा पॉइजनस है, चार गुना, four times more poisonous than cobra. कौन? ये कौन? krait, ठीक है। तो यहाँ पे फिर आगे क्या लिखा है बच्चों, लिखा है the ventral scales of tail is not divided, यानी इसकी टेल की जो स्केल्स होती हैं साइड की वो डिवाइड नहीं होती हैं। In the dorsal, in the dorsal hexagonal scales are present, इसकी पीठ की तरफ क्या होती हैं, हेक्सागोनल स्केल्स पाई जाती हैं। आप अगर ध्यान से देखोगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा हेक्सागोनल स्केल्स का मतलब क्या हुआ कि ये जो, ये जो, ये जो बीच वाला पोर्शन है ये कैसा बना हुआ है, ये ऐसे बेंजीन के शेप के हेक्सागोनल शल्कों से मिलकर बना हुआ है, ठीक है ना। तो ये बीच वाला पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है। तो इसी के बारे में यहाँ पे बच्चों बताया जा रहा है कि इसकी डॉर्सल जो होती है krait की वो हेक्सागोनल स्केल से बनी होती है। और आगे क्या लिखा हुआ है, the female krait is oviparous, यानी कि जो फीमेल होती है, फीमेल krait होती है, snake होती है, वो ओवीपैरस होती है, यानी कि अंडे देती है, ठीक है स्टूडेंट्स। अगला जो snake है बच्चों उसका नाम है, अब नेक्स्ट जो हम लोग snake पढ़ेंगे, यहाँ लिखा है जैमेंसिस। जैमेंसिस का मतलब धामिन होता है। तो नीचे क्या लिखा है, it is two to two point five metre long, brownish and non poisonous snake, यानी धामिन जो होती है वो नॉन पॉइजनस snake होती है, दो से ढाई मीटर लंबी होती है। एकदम नीचे देखिए मैं पढ़ रहा हूँ, this snake is usually found in garden fields and and make burrow. ये जो है कहाँ पाई जाती है, खेतों में पाई जाती है, गार्डन में पाई जाती है और ज़मीन के अंदर बिल बनाकर रहती है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या लिखा है, इट फीड अप, एकदम ऊपर देखिए, it feed up on rat, female jam, female jamensis is oviparous, यानी ये चूहों को खाती है और ये कैसी होती है, अंडे देती है, ठीक है। अगला snake क्या है, पाइथन। पाइथन मतलब अजगर होता है, जिसके बारे में सब लोग जानते हैं, ये भी नॉन पॉइजनस होता है, हम लोग को पता ही है पहले से ही कि अजगर जो होते हैं वो कैसे होते हैं, नॉन पॉइजनस होते हैं। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है बच्चों पाइथन के बारे में, द पाइथन इज़ फाउंड, और इसकी लेंथ तो आप लोग जानते हो बहुत लंबा होता है। The python is found in the forest, it is about six metre long and thick, यानी मोटा होता है, लंबा होता है, हैवी यानी भारी होता है, एंड नॉन पॉइजनस यानी कि इसमें जहर नहीं होता, पॉइजन नहीं होता, ठीक है ना, विसीन जिसको हम कहते हैं हिंदी में। The python is swallow Whole the other animal, यानी यहाँ पे बोला जा रहा है कि बहुत सारे दूसरे जानवरों को ये खड़ा निगल लेता है, पूरा खा जाता है, निगल लेता है, ठीक है। जैसे कि शीप को, भेड़ को हुआ, गोट को हुआ, ठीक है ना, काऊ को हुआ, डियर, लायन, टाइगर, मतलब इन सब जानवरों को भी क्या करता है ये जो अजगर होता है वो निगल जाता है, ठीक है ना। काफ़ी बड़े बड़े एनिमल्स को ये निगल जाता है, बड़े साइज़ के एनिमल्स को ये निगल जाता है। आप लोग देखे भी होंगे अक्सर किसी डॉक्यूमेंट्री मूवी में। अगला जो है, अगला snake जो है एरिक्स। एरिक्स का मतलब होता है दो मुंह वाला सांप, ठीक है। तो एरिक्स क्या होता है बच्चों, दो मुंह वाला सांप होता है। आप लोग अक्सर सुनते होंगे दो मुंह सांप, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एरिक्स बोलते हैं। तो एरिक्स क्या होता है इसके बारे में पढ़ते हैं हम लोग। यहाँ लिखा है दिस snake is small, ये छोटा सांप है, एंड थिक यानी मोटा सा है, डार्क ब्राउन गहरे ब्राउन कलर का है, एंड नॉन पॉइजनस मतलब इसमें भी जहर नहीं होता। The the colour the neck of this snake is not very clear, इसकी गर्दन बहुत क्लियर नहीं होती है। The end of its tail is as thick as head, यानी यही एक पॉइंट हो गया कि इस सांप की जो टेल होती है वो भी एज थिक मतलब वो मोटी होती है, कैसी, जैसे कि इसका हेड मोटा होता है, ठीक है ना। मतलब टेल और हेड दोनों जो है एक जैसे लगते हैं। जितनी टेल की टेल की मोटाई होती है वह उतनी ही मोटाई हेड की होती है, इसीलिए इसको दो मुँहा कहते हैं। फिर आगे क्या लिखा हुआ है, आगे लिखा हुआ है यहाँ पे देखो बच्चों लिखा हुआ है, अगर लास्ट देखोगे कि as thick as head the end of the head, ये तो मैंने पढ़ दिया। लास्ट में क्या लिखा है, thus it is also called double headed snake, यानी इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, डबल हेडेड snake बोलते हैं, यानी कि दो मुँहा सांप कहते हैं। फिर आगे बच्चों क्या लिखा हुआ है, it feed on rat and squirrel, यानी कि ये चूहों को खाता है और और गिलहरियों को खाता है, लेकिन ये नॉन पॉइजनस है, ठीक है ना बच्चों। तो ये हो गया एरिक्स यानी कि दो मुँहा सांप, पाइथन यानी अजगर। इससे पहले हमने जैमेंसिस पढ़ा, जैमेंसिस मतलब धामिन, krait, krait मतलब krait, ठीक है ना। और उससे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा, उससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था आ, आपका सबसे पहला वाला कोबरा, ठीक है। तो कोबरा हमने पढ़ा, वाइपर पढ़ा था, वाइपर से पहले कोबरा, कोबरा वाइपर, उसके बाद हमने जैमेंसिस पढ़ा, krait पढ़ा, और उसके बाद पाइथन और एरिक्स। तो ये सब क्या हो गए, ये सब कॉमन इंडियन स्नैक्स हो गए। मैं इसकी पीडीएफ, नोट्स की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर देता हूँ। पीडीएफ को आप कॉपी कर लेंगे और उसको अपनी नोटबुक में राइट डाउन कर लेंगे। और ये इंपॉर्टेंट में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, एग्जाम में आता है, तो इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे। Common snakes of India, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है स्टूडेंट्स।